नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
चंद्रयान-3 आज शाम छह बजकर चार मिनट पर चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करेगा। इसे 14 जुलाई को तीन बजकर पैंतीस मिनट पर आंध्र प्रदेश की श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। लैंडिंग होते ही यह 41 दिन में लाखों किलोमीटर का सफर तय कर नया इतिहास लिखेगा। लैंडर के चांद पर उतरते ही रैंप खुलेगा और प्रज्ञान रोवर इससे चांद की सतह पर आएगा। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान एक दूसरे की फोटो खींचेंगे और पृथ्वी पर सेंड करेंगे। अगर भारत इस मिशन में सफल रहा तो चांद के साउथ पोल पर उतरने वाला पहला देश होगा। इसरो चेयरमैन एस सोमनाथ ने 9 अगस्त को विक्रम की लैंडिंग को लेकर कहा था, अगर सब कुछ फेल हो जाता है, अगर सभी सेंसर फेल हो जाते हैं, कुछ भी काम नहीं करता है, फिर भी यह लैंडिंग करेगा, बशर्ते है एल्गोरिदम ठीक से काम करे। हमने ये भी सुनिश्चित किया है कि अगर इस बार विक्रम के 2 इंजन काम नहीं करेंगे तब भी यह लैंडिंग में सक्षम होगा। एस सोमनाथ ने बताया कि चंद्रयान-3 के आखिरी 19 मिनट सांसें रोक देने वाले होंगे। लैंडिंग शुरू होते समय गति 6048 किलोमीटर घंटा होगी। चांद को छूते समय 10 किलोमीटर घंटे से भी कम होगी। उतरने के लिए स्थान का चुनाव इसरो कमांड सेंटर से नहीं होगा। लैंडर अपने कंप्यूटर से जगह का चुनाव करेगा। लैंडिंग का लाइव इवेंट शाम पाँच बजकर बीस मिनट से शुरू होगा। इस इवेंट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वर्चुअली जुड़ेंगे। अभी वो साउथ अफ्रीका में हैं, इसलिए वर्चुअली शामिल हो रहे हैं। वहीं मिशन की सफलता के लिए देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी जगह-जगह हवन कराए जा रहे हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।